नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Bihar polytechnic paramedical and paramedical dental के एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ अहम जानकारी को शेयर करने वाले हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग कैसे करना है। कोई भी गलती किसी भी तरह का नहीं करना है, नहीं तो आपका ज़्यादा रैंक रहते हुए भी कॉलेज और ट्रेड अलॉट नहीं हो पाएगा। तो निश्चित रूप से यदि आपका रैंक ज़्यादा भी है तो भी घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, आपका कॉलेज अलॉट होगा। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, क्या है वह पूरी जानकारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और जो भी मेरे नए साथी हैं, नए मेहमान हैं, नए भाई, भाई बंधु हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटी को ज़रूर दबाइए। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि पैरामेडिकल एंड पैरामेडिकल डेंटल का रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग का ऑप्शन खुल गया है, जहां पर आप लोगों को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसके बाद पासवर्ड बनाना पड़ेगा। जिस पासवर्ड बनाने के बाद आप लोगों को चॉइस फिलिंग पुनः करना होगा। तो यहां पर अप्लाई पर क्लिक कीजिएगा तो आपको इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैरामेडिकल और पैरामेडिकल डेंटल के लिए दो ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर पैरामेडिकल के लिए और यहाँ पर पैरामेडिकल डेंटल के लिए अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि आप लोगों को क्या सावधानी रखनी होगी। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इसमें कुल सीटों की संख्या उनचालीस सौ आठ है। तो उनचालीस सौ आठ है तो इसका मतलब बयालीस सौ या चौवालीस सौ के आसपास जिसका भी रैंक है you are में ओपन रैंक, उसको मनपसंद कॉलेज और ट्रेड अलॉट हो जाएगा। जिसका भी पच्चीस सौ के आसपास रैंक है, वे सारे के सारे अगर ए एन एम चाहते हैं तो वे ए एन एम डाल दीजिए, आपको कंफर्म कॉलेज और ट्रेड मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, मान ली कि इक्कीस सौ तीस सीट है तो इसमें ऐसा नहीं है कि सारे के सारे स्टूडेंट ए एन एम्स में ही आ जाएंगे, ए एन एम में नहीं आएंगे सारे स्टूडेंट, इसका पचास प्रतिशत साठ प्रतिशत ए एन एम में जाएंगे, लेकिन जो स्टूडेंट बच जाएगा वो दूसरे चॉइस को देंगे। तो इसका मतलब तीन हज़ार प्लस भी जिसका रैंक होगा वो भी ए एन एम में आएंगे तो उसको A N M college A N M में मिल सकता है, ए एन एम ट्रेड में कॉलेज मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर जो स्टूडेंट है ट्वेल्थ मैथ से हैं तो उसके लिए आठ सौ दस सीट है, यहाँ पर आठ सौ दस है। अगर आप लोगों के लिए ऑप्शन खुलता है G N M A N M तो डाल दीजिए, लेकिन लास्ट ऑप्शन डालिएगा, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन आप लोगों को यही आठ सौ दस में डालना है। और जो भी टेंथ लेवल के स्टूडेंट हैं उनके लिए यहाँ पर तीन सौ सीट है मात्र ड्रेसर का, तो उसके लिए जिसका भी रैंक तीन सौ या पाँच सौ के आसपास है इस बीच में, तो उसको जो है निश्चित रूप से कॉलेज अलॉट हो जाएगा।
और दोस्तों प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो यहाँ पर तो देखिए अगले वीडियो में बताई ही हैं इस पर खास वीडियो बना करके, तो यहाँ पर तीन हज़ार एक सौ आठ है। तो निश्चित रूप से दोनों को जोड़ने के बाद सात हज़ार सोलह हो जाता है। तो आप लोगों को यहाँ पर ज्ञात हो जाना चाहिए कि बयालीस सौ के आसपास जिसका भी रैंक है वो कभी भी प्राइवेट कॉलेज मत डालिएगा। जी हाँ दोस्तों, प्राइवेट कॉलेज मत डालिएगा। लेकिन जो मनपसंद ट्रेड है अगर उसे चुनते हैं तो उसमें बहुत सारे आपको कॉलेज आएंगे, एक दो तीन चार करके पाँच सात कॉलेज दस कॉलेज आप लोगों को शो करेंगे। तो उसमें केवल और केवल प्राइवेट कॉलेज को छोड़ करके गवर्नमेंट कॉलेज ही डालना है। गवर्नमेंट कॉलेज कौन होगा नहीं होगा, आप जो है सीट मैट्रिक्स को डाउनलोड कीजिएगा तो वहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज कौन सा है, प्राइवेट कॉलेज कौन सा है। मेरे पास यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं है, जिसके कारण मैं यह नहीं दिखा सकता हूं कि यहाँ पर आप लोगों को कैसे चॉइस भरना है। यहाँ पर आप लोगों को वैसे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आप लोगों को यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने को कहेगा। तो जो भी नया कैंडिडेट है वो जो है यहाँ से नीचे आ जाएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन है, न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे वे। और यहाँ पर पारामेडिकल है तो पारामेडिकल, पारामेडिकल डेंटल है तो पारामेडिकल डेंटल, तो इस तरह का पेज आ जाएगा। और यहाँ पर आप लोगों को एग्री करना है और यहाँ पर टिक लगा देना है। जैसे ही टिक लगाइएगा, क्लिक टू प्रोसेस पर क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों को roll number, registration number, date of birth, security captcha ये कोड डालना है, सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट कीजिएगा तो आपका रजिस्ट्रेशन होने के लिए सक्सेसफुली हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक स्टेप पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड को आप लोगों को याद रखना है, क्योंकि उसी पासवर्ड से आप लोगों का सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड होगा। अगर वो पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको फिर से फॉरगेट करना पड़ जाएगा। तो इस तरह से किसी के पास अगर यूज़र आईडी और पासवर्ड है तो निश्चित रूप से भेजिए, हम उसका जो है चॉइस फिलिंग करके आप लोगों के सामने वीडियो भी बना करके दे देंगे, जिससे कि काफ़ी सारे स्टूडेंट को सहायता मिल पाएगी। तो दोस्तों निश्चित रूप से आप सभी में से कोई यूज़र आईडी और पासवर्ड कमेंट में भेजें, या नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप लिंक को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर एडमिन को सेंड कीजिए यूज़र आईडी और पासवर्ड, तो वहाँ से हम जो है रिसीव कर लेंगे और हम आप लोगों के सामने एक वीडियो बना करके ज़रूर दे देंगे। लेकिन अगर आप डेमो देखना चाहते हैं तो डेमो वीडियो अपलोड है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है कि कैसे अप्लाई करना है, कि कोई भी गलती नहीं करना है, तो वहाँ पर आप लोगों को एक वीडियो मिल जाएगा। लेकिन कभी भी एक दो चॉइस दे करके मत छोड़िएगा, ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस दीजिएगा, जिससे कि आप लोगों का चांस ज़्यादा बन सके। जितना चॉइस दीजिएगा उतना चांस आप लोगों का बढ़ेगा। तो इस तरह से मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।